वेलकम तो CLC Judicial यह जो special session है यह mock session 2 जो हमारे institution में live mock हुआ वो live mock की video recording दी जाती है सभी students को और बहुत सारे students को पता नहीं है कि हम लोग इस बार बिहार APO interview free of costs हर किसी को दे रहे हैं जो भी genuine candidate है और तमाम उन students जो बिहार APO interview की तैयारी करें उनके लिए YouTube के जरिये जो हम लोगों के live class में जो mock हो रहा है उसकी as it is video recording के साथ YouTube पे paste करते हैं इससे आपको काफ़ी लाव होगा और अगर आप direct mock में participate करना चाहते हैं तो screen पे लिखे हुए number पे अब call कर आप हम से संपर कर सकते हैं opening message के तोर पे मैं एक दो चीचे आप से कहना चाहूंगा मैं बहुत सारे students को देखता हूं कि एक interview का psychological pressure होता है कुछ student introvert होता है बोलते वकत nervous हो जाता है तो आप ये मान के चलिए कि जो बिहार APO का topper होगा और आप आप दोनों में topper में और आप में कोई बहुत ज्यादा कांतर नहीं हो देखिए law एक ऐसा subject है कि जब थोड़ा समय गुजरेगा तभी आप इसे अच्छे ढंग से बोल सकता है अभी किसी question का जबाब जो topper देगा जो top करेगा उस ही के आसपस आपका भी जबाब होगा कुछ और भी होता है उसके means में थोड़े अच्छे नंबर होता है थोड़े interview में थोड़े इंटर्वीड में भी अच्छे नंबर आ गया तो रैंक होगे लह उसका आ गया तो आप देखिए इंटर्विव में तो जो आपका है आप अच्छे नमबर प्ला सकता है इंटर्विव में लेगिन जो में जो आपके नमबर आचुके हैं तो पॉइंट नमबर वण कि किसी भी हालत में अपने आपको अंडर इस्टिमेट और ओवर इस्टिमेट दोनों में स बना के रखी हुई है, तो आपकी efficiency, आपकी mental capacity, आपकी अदास की ताकत, आपकी जितनी memories ये चार गुना ज्यादा काम करती हैं, और ये medical science के द्वारा proven fact है, मैं खुद नहीं medical science के हिसाब से, तो चाहे जो मर्जी हो जाए, अपनी positivity नहीं खोना है, एनर्जी बना के रखना है, क मेरा एक छोड़ा सा संकल्प है, हमारे इरादे कुछ हो रहा है, आप हम से जूड़िया, हमारे mission में participate कीजिया, अपने सपने को सकार कीजिया, देखिए, इस mock को देखिए, ये mock part two है, कल का mock part three, ऐसे, हम लोगों ने जिस दिन बिहार का result निकला था, उसके आगले दिन से ही mock सुड़ू कर दिया, आपका जितना ज्यादा से ज्यादा mock को, हर subject को touch करते हुए mock को, तब आप mirror practice करें, तो आपके लिए काफी helpful हो सकता है, आपके comments are most welcome, अगर आपको share करना चाहा है, तो comment के माधे हम से, numbers लिखे हुए हैं, screen पे, numbers आप call कर सकते हैं, comments कर सकते हैं, तो all the best, आप तियारी कीजिये, ये mock session को देखिये, thank you, thank you very much, अभी एक class recorded हो रहा, आप में से जिन से भी जो सवाल पूछे जाएंगा, तो आपको अपना video upload करके जबाब देना है, To begin with, हम लोगे सामने एक बहुत बड़ी चुनावती है, राधर एक challenge है, बहुत बड़ा challenge, और challenge जो है कि, जो starting, जो आपका opening questions होगा interview में, आपका जाते के साथ ही पहला question होगा, कि आप अभी फिलहाल क्या कर रहा है, तो आप हमेशा एक चीज को ध्यान में रखियेगा, आपका medium जो भी हो, आप भूल जाए अपने medium को, आप से interview boards, ने अगर हेंडी में सवाल किया, और आपका English medium है, और आप English में जबाब दे रहा, जब एक second, yes business, class होड़ा, form नहीं बड़ा होगा, आपने इसले link नहीं मिला होगा, अचा, form भढ़ दिया आपने, तो सादा screenshot नहीं भेज पाई, इसलिए मैं आपको अब भी भेज दता हूँ, एक अलग से लिंग, आप जोईन करेंगें, एक मिनट, आज एक दो दिन तक ये रहेगी दिखते, just one second, आप ये समझेए कि initial burden अगर आपने discharge कर दिया, और जो सुरुवाती questions के satisfactory जबाब आपने दे दिया, तो आपका interview, अच्छा माना जाए, सुरुवाती questions को ignore नहीं करना है, सुरुवाती questions के लिए कोई uniform answer नहीं हो सकता, जैसे कोई job कर रहे है, कोई LLM कर रहे है, कोई घर बैठके तैयारी कर रहे है, कोई कहीं already employed है, तो जो सुरुवाती questions, आपका ये पहला question mandatory है, interview board के लिए, जाते ही के साथ ही पूछा जाया है, कि अभी आप फिलाल क्या करना, तो इस question का effective और satisfactory answer देने के लिए, एक special workout, हर student के लिए separate workout, तो आप एक एक करके, एक साधे page पे, कि आपने LLB कहां से किया, एक bio data type का, साधे दो-चार सीजे लिखते हुए, कि आपने LLB कहां से, पौन से university से किया, पौन से year में pass out किया है, LLM किया है, तो लिखे है, किस subject में किया है आपने, और उसके बाद से लेके, अभी तक आप क्या करता है, ताकि आपके उस profile को देखते हुए, आपके लिए, आपका क्या satisfactory answer हो सकता, उस पे workout किया जा सका, अचानक से अगर आप पूस्ते हैं कुछ, और अचानक से उस पे बगेर workout किया, अगर कोई जवाब दिया जाता है, या जवाब बनाया जाता है, तो मैं उसे ठीक नहीं मामता, लेट उस है टाइम, आप भी अपना समय लीजिए, मैं भी अपना समय लेके, और उस पे proper तरीके से workout करते हुए, यस अज़ा है, यस अज़ा है, कुछ नहीं है, यस यस, नहीं, वो APO interview के लिए, एक आपको अलग से form भड़ना पड़े गाँ, मैं अभी आपको form भीज देता हूँ, एक अलग से separately, अभी आप class join कर लिए और class के बात form भड़के, कल से regular हो जाएगी है, मैं भेजता हूँ, अब बच्चे लोग वही हैं, लिंक का वेट करें, और उनको किसी कारण से, उनको रुखियों लिंक बहुत सारे बच्चे लोगों को, ये समस्या है, अब किसी ने लिंक भड़ दिया है, किसी ने अब लिजियों, लिंक चला गया गलती से, दूसरे ग्रूप में, आज क्लास डिस्टर्ब रहेगा, पूरा क्लास ऐसे ही डिस्टर्ब रहेगा, चले अब जो आते हैं, अब आज का तो जहलना है, आज का थोड़ा इन कन्विनियंस रहेगा, वो आज तक ही दिक्कत है, कल ठीट हो जाएगा, आप में से, वर्ट्षप ग्रूप नहीं बनाया गया है, इसका ग्रूप केलिग्राम पे बनाया गया, बिहार APO इंटर्वियू करके हैं, और इस ग्रूप में, जैसे आपको एक शुरुवाती फॉर्म भटना मेंडेटरी है, वह आप फॉर्म भरेंगे हैं, उसके बाद ही उस ग्रूप में एड़ किया जाएगा, एज पर रूल्स, तो उस फॉर्म को जल से जल भर के और फॉर्म भटने के बाद एक स्क्रीन सॉट मुझे भेज दे दियेगा, ताखी मैं आपको इमीडियेटली आइड कर सको, तो, अच्छा, तो हो सकता है, आपने, जस वन सेकेंड, होल्ड की जिया, मैं जस एक सेकेंड देख रहाँ, जी शे, यह भी इचेंटी बाद, अच्छा, आपका भी, अच्छा लिए हो सकता है, एरर कुछ, अच्छ, एरर हो गया हो, सर, जिकने लोग फॉर्म बहुत देखाने हैं, अमका अलक्षे आप पुनी पगर बनाने को सब को एक साथ में जाने हैं, हाँ, उनी का, उनी का अलक्षे ही ग्रूप है, बिहार, एपियो इंटर्व्यू, यह उनी लोगों का ग्रूप है, किसी का स्क्रीन सोट किसी कारण से भूल गया है, जो भी कारण नहीं आपाया, तो ओ थोड़ी सी दिखते हुए है, तो एनीवे, कोई भी नई चीजिया स्टार्ट होती है, सूब काम में बिघन तो आता ही आता है, अगर सूब काम में बिघन आ रहा तो आप समझें कि आपका काम अच्छे तरीके से स्टार्ट हो गया, यह एक आपके जिंद्गी का यह एक बहुत ही क्रूसियल मोड है, आप इस समय काफी तनाओं में होंगा, कि आपका इंटर्वियू कैसा होगा, किस तरीके का होगा, बोर्ड कैसा होगा, आपकी कभी आपको फ्रस्टेशन भी होगा, कि दूसरे तो बहुत अच्छे बोले हैं, मेरी तयारी तो है यह नहीं, मेरा तो सेलेक्शन ही नहीं होगा ऐसे तमाम तरह के अपस और डाउन्स, बहुत सारे अपस और डाउन्स आएंगे आप, और आपकी समझदारी और बहादुरी दोनों, इसी में है कि इस अप डाउन को आपको काबू में रखना है, आपको अपना बहतरीन से बहतरीन एफर्ट्स कटना है, तो उन चीज़ों क लिविंगे साइट, कल हम लोगों ने उन चीज़ों पर बहुत सारी चर्चाय करी और एक बर फिर से रिपीट करते हुआ, और हर किसी का जो परसनल प्रोफाइल है, उससे उनके जो परसनल प्रोफाइल से जो क्वेशन्स होंगा, वो क्वेशन्स तभी सुरू किये जब आपका वन पेज का बैयो डेटा आता है हमारे पास, और मेरे पास वर्कलोट बहुत होता है, कभी मैं भूल भी गया आपने भेज रखाया, तो आप मुझे कीप आन रिमाइंडिंग में, आज हम लोग सिकेंड पार्ट में, आप से सवाल पूछा जायागा, और आपको अपना वीडियो अन करके, जैसे अजिए अजिए आप ये मत सुचियेगा कि आप क्लासेज में हाँ, आप अजिए आप ये सुच ते हुए जबाब देजियेगा कि आप इंटर्वियो को फेश करें, और लाइव इंटर्वियो चला, और आप से सवाल पूछा जारा, आप अजन सवालों के जबाब देता, एवडेंस, जो है, एवडेंस का दूल क्या हा? What is the role of evidence? Yes, because सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें जो क्वेशन्स हमने पूछे इन क्वेशन्सक्राइब को नोट कर लिजिएगा विडियो सुनिएगा इसे भी बेहतरीन से बेहतरीन आंसर और क्या हो सकता उसपे भी वर्काउट आपको कटना है आप mirror practice सभी सही तरीके से कर सकते जब आपको उस question का answer पता है अगर उस question का answer ही नहीं है आपके पास तो चाहे आप mirror practice कीजिए या mirror के सामने बैठके गाना गाई है दोनों एक ही है तो my prime focus कि आपको सवाल पूछे जाए उन सवालों के बहतरीन से बहतरीन जबाब क्या हो सकता है वो जबाब भी बताएगा सवाल पूछना और आपका जबाब देना ही sufficient नहीं है जहां तक मैं समझता हूँ कि उन सवालों का बहतरीन जबाब student life में सुगी conceptual clarity नहीं होने के कारण आप किसी बात को unnecessary linger करके बोलता एक कहौत आपने सुनी होगी gravity is the soul of wits इसका मतलब होता है कि बुधिमान लोग हमेशा sun shape में ही बुधिमानी की आत्मा जिस्ट में sun shape form में होती है और ये कहौत gravity is the soul of wits तो जैसे जैसे आपकी understanding और maturity बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपका presentation भी lucid, accurate और to the point होता जाएगा येस राजिश अगर आपको इस सवाल का जवाब देना है कि evidence का purpose क्या है क्या जवाब होगा आपका अजिए आपकाँ जाएगा video आपकार का बढ़ता है प्रृट जाएगा ये दो मातर चेहएगा ये दो जोगा क्यू प्रुप्ट कर इच्छिए मातर जोगा मुंशत आपकाँ जापकाँ एएगे ये इस तोए आपकाँ ये तोश्श्बिए यह स ई एफ ए को ऍपनीजियлам demasiado है हॉआ है झाहिए नप्रस आविदक पर्वस अविदन एक पर्वसम देएंस अगर इसे कहा जाए तो बिंग दे तूथ बिफोर कोट यह तोट में आजब देखिए अचलिये आप लुक ट्राहे कोई जरुरी नहीं है कि इस सवाल का टो बिंग दे टूथ भी फोर कोट this is the only perfect and correct answer ऐसा नहीं है इसे भी अच्छे अंशर हो सकता आपको लगतार कोशिश करते रहना है कि सडने बताया उसे भी कोई अच्छा अंसर हो सकता है या नहीं हो सकता देखिए, to be very honest, मैं एक सधारन इंसान हूँ, I never claim myself to be an instinct, आप यहाँ पर आपने जिवाइन किया है कि आप अच्छा से अच्छा आंसर दे सके, तो हमारे आंसर पर आपको फुल स्टॉप नहीं लगाना है कि सर का आंसर है और बहतरीन आंसर है, आपको खुद फाइंड आउट कटना है, यह आंसर कैसा है, क्या इससे कोई और बहतरीन आंसर भी हो सकता, अगर आपको मिलता है उससे बहतरीन आंसर तो जरूर हमें भी बताइए, शेर किजिए हमारे साथ, अगर आपका आपका आंसर बहतरीन है तो हम उससे ओके कर देंगा, yes, you can go with this answer, no issue, मुलसद आप question को try कीजिए, what is the purpose of evidence, just a second, बच्चे लोग का, yes, Roshan, form भड़ दिया था, नहीं, आपको interview का भी इछले है, अभी हम आपको class link अलग से भेज दे रहे हैं, और आप class के बाद form भड़ दिजिएगा, ये interview का एक अलग से admission form भड़ा जा रहा है, अभी आपको हम भेज रहे हैं link, आज disturbance मैंने कहा नगी रहेगा, और इसलिए just, आज हम लोग, अब क्या किया जाए, जितना आज हो सकता है, इन हलातों में उतना करें, ये आज हूँ करू आज दो, अज़ए, जितना आज हम लोग, आज आज बहुत व। आज हम लोग, आज। एज़ए, आज हम लोग, अजिए बहुत व।, आज़ए, आज आज़ए, इसम लोग को, अपने आंशर को जितना छोटा रखेंगा अतना ही कमफोटेबल होंगा और सेकेंडली जो अभी मैंने नोट किया कि जब आप आंशर दें तो जहां पे आपका कैमरा है जो आपका स्क्रीन है जिस किसी मोड़ से हैं तो आप बिलकुल मुखातिब हो के दें अब माली जे कि आप से सवाल सामने वाला आप ऐसे सोच के तो तो देडिज नोट दे करेक्ट वे अफ आंशरिंग गेचर पोचर भी ओध्यान दे या ना देन लेकिन हम लोगों को ध्यान देना तो और बागी बच्चे लोग भी जो हैं ये सारे चीजिया आप सबों के लिए कौमन है तो आप लोग भी इन चीजियों को नोट करते चलेंगे कोपी में नोट करते चलेंगे येस मन इस नाव आप कुछ कह रहा था है मैं एम में नायक ये मी कौमन है थWhere राला अप भी खी नात ये उन्यो चेची Ch holders क्रिए नहां जांदा रखना हुएकर रखना है। है ट्रूस्ट नहां प्लेख़ाय प्लेखुरत है। आप आप बहिए अंबर वन का ख्याल बिल्कुल अपने दिमाग से इंटर्वीव में निकाल देजिया वो अनाड़ी नहीं है कि उन्हें इलेबरेशन की जरूरत था मेरा ही एड़्वाइस है कल भी यही कह रहा था इसमें आपका कोई फॉल्ट नहीं है एक नेचुरल हुमन फिलिंग है कि हम अपनी बात को असपष्ट तरीके से आपको यह मान कर चलना है कि वह बहुत ही हाई प्रोफाइल लोग है वहाँ पर और उनको इलेबरेशन की या उनको समझाने की जूरत नहीं है और इनकेस अधरवाइज अलसो उनके सामने हम क्या इलेबरेट कर पाए है तो और ज्यादा अगर आपका आंसर लेंदी होगा तो आपके आंसर से ही फिर वो काउंडर कोशन्स करने लगेंगे और काउंडर कोशनिंग हो गया तो आप ये समझे की काउंडर कोशनिंग एक डेंजर साहीं है लेकिन अगर काउंडर कोशनिंग हो भी गया तो आप कभी-कभी आपके डेफ्ट को भी टेस्ट करने के लिए काउंडर कोईशनिंग, उनको अच्छा लगता है, खूस होते हैं, और आप क्या जानते हैं, उसके लिए भी होता है, तो ऐसा नहीं, कोई उनिफर्म रूल नहीं है, कि काउंडर कोईशन हो रहा है, तो आप से इरिटेट ही होगा, तो सकता है, खूस होके, आप से ही रखना है, आपको चाहे जो अन्याम हो, no negativity at all, चाहे जासा भी आपका इंटर्गी हो, आपको शिर्फ अबना, अबर, the purpose of evidence is either to prove or disprove a case, correct, on the basis of its truthfulness, yes Sarah, it is now your turn, Yes sir, according to section 3, according to section 2, evidence means to prove or to ascertain, to make clear, or to bring proof of the fact before the truth Are you appearing as a candidate or are you teaching them? As a candidate तो यह आपने गलत नहीं बता है, यह आपने perfectly correct बता है लेगिन आप अपने limitation को short answer कौन देगा, आप ऐसे भी सूचिया दर्वाइच Short answer, नपातुला answer वही दे सकता है, जिसकी conceptuality थोड़ी अच्छी है आप खुद अस्वस्त नहीं है, कि कितना answer होना चाहिए तो answer आपका one line, two line, maximum two line, बहुत rare cases में three line, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए चुकि उनकी आदत भी नहीं है, कि extra answer को कभी ऐसा महाल नहीं हुआ होगा ऐसे प्रिविस नहीं हुए होंगे कि extra answers को और extra चीजों को politely लें यस नहीं का, इस नहीं का, इस नहीं का, इस वाप ऐसे भी कह सकता है, कि किसी evidence इस जुदिशल प्सेडिंग में ही दिया जाएगा, या extra जुदिशल प्सेडिंग में भी दिया जा सकता evidence कि आवा सकता किसी fact को आईदर प्रूव और डिस प्रूव करने के लिए and to bring the truth, तो दिए अब इस तरीके से और भी कई questions बन सकता, अब और भी proceedings में दिया जा सकता, अब आप से पूछ दिया जाएगा कि वो कौन से proceedings हैं, जहां पे evidence can be legally taken on oath, अब इस question का answer देने में अब थोड़ी सी दिक्कत शुरू हो जाएगा, अगर आप अगर बहुत ज्यादा explanatory आपको नहीं देना, और सारा आपने कहा section 3, तो section 3 जो begins होता है, आप देखेंगा, क्लास के बाद आप देखेंगा बेरक्ट में, वो begin होता है कि evidence means and includes, तो और उसका भी बहुत बड़ा analysis है, कि evidence means and includes, क्या evidence act हम लोग का जो है, वो exhaustive है, या inclusive है, किस तरह का evidence act है, तो इससे भी बहुत सारे questions हो सकते हैं आपके, तो next, yes manis, do you want to add something? No, sir. और just document and just एक चीज में चीख कर रहा हूँ, मेरे पास बेरक्ट है, और this document evidence, yes, नीचे था, आप देखेंगा, जो ऑड़ेंचय कर चीख कर दिक्यषा कर दुड प्रफटन्च्ण, लूगेंचय कर दड से कृतर्शन, अज्या कर दक कर द दूड़ेंचिण, तो य chemistry, क्य क्या कर दिकतर का दूड़ेंच गासिते हैं, किस्तर कर दद्या कर दिएऌ उड़ेंचने, अकार कर्मार में फिर घ्ट राख पर्मू से मैं आपसे यह कहूंगा कि जो एविदेन्स एक्ट का ओबरॉल डिपनीशन है क्या ओए एक्जोस्टिव डिपनीशन है या नहीं है चलिए मन्तु इस क्वेशन गोज तो यू ओए दो कि आप दोल डिपनीशन oh no स्क विएर्प्ट कि अनपव च्वेशन जय ओए इस कि अरी इस कि अरीने-क्ट कि खिए ट्रॉल-धिन रोशन ये सवाल अब आप से कि जो evidence का definition दिया गया है वो किस तरह का exhaustive definition है या नहीं है? ये सदमन आप बताइए evidence का जो definition है वो exhaustive definition है या नहीं है? वीडियो अन करते हुआ है? येस बताइऄ बताओटब से सब्सक्राइब अबताओज आप जिया गया है? ये सवाल जोड़का टेश्वाण बताओब धरन आप से किले अजी इस नहीं है गया है. after the amendment, electronic evidence was counted, but it cannot be said that it is not the same, but it cannot be said that it is not the same, but it cannot be said that संपोस नौइट्स यो ट्रंट आप बताईया, evidence का जो definition दिया गया है, वो exhaustive definition है या नहीं है, तुमन आप बताईया, आप में से कोई भी आत्मी, anyone, yes, बताईया, चलिया, one by one, Manish, आप बताईया, झामशव बताईया नप्रोड़द बताईया प्रश्ट की इस तेदिंगा इढ़ श्रेंग क्याना निघ्ट रही है एक्जि़ूश्टिव पर क्या मतलब रहता है एक्षास्टिव डिपनिशन हम किसे काता है? एक्षास्टिव डिपनिशन चले वन बई यस सारा आप प्राइ किजिये फिर अमन से पूछेंगा यसर डिपनिशन जिसके बात कोई और श्में एफुस्ट ना करे पासलद वो एक्षास्ट कर गया उत्ला है व मिवटे टिपनिशन यसरमन आप पताया यसरमन अपताया अपताया शंवटिव डिपनिशन रॉट ना की तो इस प्राइत कृप्षास्टिव रिपनिशन प्राइज एवा पताया और भी कोई कहना चाहते हैं इसमा जोगी कैस थीदिवाइब नभी कोई कोई फिसमा झालाश फिस्ट अत्रू सब चर्छ सबस्टें जोगी जिवत्यटी जिवत्रिश्टीद्ट अभी कर दो इसे हैं। जर इसे से कि हाड़ते हैं कि एविदेगे इन रमें कंदीं अविदेगें ऑलाघ एका खलेदुरे पर्ट विदेगें जावत प्रणा येस शीज बताया है ये संदोस बताया इस तरह का डिफिनिशन इस तरह का डिफिनिशन इस तरह का डिफिनिशन कम्प्लीट डिफिनिशन उसमें किसी भी नई चीज को एड करने की गुझाइश नहीं होती क्याश goofy evidence act का section three े we currently find error definition means and includes हुई मतलब की evidence का मतलब दोही तरह का evidence हुआ और यह includes इस दोईन्त विन की other type of evidens उब्सक्षण not be included other type of evidences can also be included and on the basis of this definition other type of evidence like electronic evidence like other evidences have been included तो ये एक आपका theme हो गया subjective की किस तरह का definition है निविगा ने बहुत सही तरीके से case law को भी चर्चा किया आप जानी है इन सारे चीजों को अपने श्टोर में रखिया आव सकता हो अगर आगे वो पूछते हैं तब जबाब दीजिए तो अगर आप से सीधा पूछा जाए कि evidence का definition क्या exhaustive है या नहीं है तो आप सीधा एक लाइन में कहिए कि सर ये exhaustive definition नहीं है चुकी ये definition ही शुरू होता है means and includes से जो definition means and includes से शुरू होता है तो और भी चीजों को उसमें add कटने की possibilities होती हैं इसलिए ये exhaustive definition नहीं कहा जा सकता exhaustive definition में किसी और चीज को उसमें add नहीं किया जा सकता तो अगर ये आपने exhaustive को इस तरीके से दिया तो अगले question के लिए तयार हो जाए है limitation act exhaustive है या नहीं है अगर कोई act exhaustive है तो उसका consequence क्या होगा जो exhaustive act ये exhaustive definition होते हैं तो उसमें कुछ addition या deletion नहीं हो सकता अब limitation act में जो provisions है तो उनी provisions के दाएरे में limitation act चलेगा पूट अपना से कोई provision नहीं बना सकता और उसका हमेशा strict interpretation होगा तो yes manis जो येपना कि ये सकता जुट आपकाइ एक ये उवंगल ग्हास्ति, और नहीं अदीम हास्ते हां तो ये आपका ये वेह फ्छिवगं ये едहुरेश्न आपकाउ बना सकता ये फिए 피부 tengo is accused of murder and allegation against him was not proved he was accused now the question is allegations was not proved does it mean that since he was innocent and therefore allegation was not proved question को मैं repeat करता हूँ ध्यान से सुनियागा ये APO के जो भी इंटर्विव अगर होते हैं तो अक्सर इस तरह के आपके APO इंटर्विव में अब कहा नहीं जा सकता इंटर्विव बोर्ड हम लोग तो जो इक्सर साइज करें अब भोसी शी है कि आपकी almost questions का यहाँ पर रियाज हो जाए practice हो जाए जितना possible हो सकता है उत्मा हम लोग कर लाएं वहाँ पर क्या questions होंगा है उस बारे में इतना सारा है कैसे कहा जा सकता तो question is this कि a man was accused of murder charges of murder was not proved he was acuted because charges of murder was not proved can it be said that he was totally innocent may I say yes yes sir sir you think acquittal does not mean that he is innocent acquittal means that the case is not proved against truth but if we cannot say that case is not yes santur sir since the charges are not proved and he is acquitted by court then he is innocent what is the definition of not proved given into Indian evidence act sir not proved and exactly not proved not proved or disproved not proved or disproved murder is not proved or disproved वजी है उसका एकुत हुआ, तो the offense of murder was neither proved nor disproved। तो जब एसी situation आया तो, is it safe to say that he was totally innocent। अभस ब्रॉब बार नच्ड में थे उन्न हिए नुटूब है? लग्ए प्रहा वाष्टेश हैा medida कि विस्तैंग उप्रवती को करता又 को जर आरकाता है। चिक जरता आपका ये जु जबाब है गलत नहीं है, you have correctly answered. इस तरह की चीज़ें वहाँ हो सकती हैं, इस तरह के चीज़ें के लिए आपका लीगल जेस्टिफिकेशन आपके पास होना चाहिए. अब मान लिज़ें कि मैंने ये सवाल पूछा, आपने इस सवाल का उल्टा answer दिया लेकिन सही answer दिया. तो जब ऐसी स्थिती आया, तो अपने तोर तरीकों को बहुत कुछ समझ के, जैसे interview board कुछ बोल लें, तो ऐसे मोड पे लोग बीच में interrupt करना लगता है, तो किसी भी सूरते हाल में, किसी भी कीमत में, जब interview board अगर कुछ कह रहा है आपसे, तो आप बीच में नहीं बोलेंगा. तो पंद्रह बीच मिनट इंटर्वियू, रूम के अंतरगत कैसे गुजाड़ना है, वो आपके लिए बहुत कुरूसियल है, आपने सारे सवालों के सही जबाब दियें, लेकिन आपके तोर तरीके अगर गलत है, तो फिर उसका भी असर पड़ेगा. As a question, easy question का अंसर, since the charges were not proved. Now, as per the definition of not proved, an offense which is neither proved nor disproved. So, on the basis of second part of the definition of the not proved, he may not be said to be totally innocent. I say, he may not be said to the truth, थोड़ा सा smart language को change कर दिया. So, this is just only one example, ये शिर्फ एक उदारन है, कि अगर ऐसी situation हो जाय तो, क्या करना है? हम लोग next आते है, register, register. सादी कोई law student हो जो ना जानता. चलिए, register पर ही करेंगे, yes or yes? What is register? अव्सार सबसे पूछा जागा, सबको मोगा दियागा, आजा जूख आना है? Yes, अजाए, जाए, रखना है ऋजाए डिमा, अटब्रोफ। ये वन-टो-वन क्लास हा, मुंसत्थ संतवोस ये ये सवाल, वट इस रखिश्ट? ज़स रखिए बुट सेट नाव ज़स्ट? ये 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 लिए ये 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 ये. ये, अख्योच नहिए अच्छिडेश्टाओ एफिजूच फिर नहए इम पार को अे अच्छिड़ का साथ खालो कि द्योच अज़र लिए भी अच्छिडेश्ट इन भीका, फिर से दियूच अश्छिड राड आरावरे लिए अच्छिड़ झालो के तुछिड़ में आरे ल प्रिस्वेड सेंस्टान सेंस्त प्रातिज्य आभर हैं अर्भल टीक्याजंग को है myot जिस्टान से प्रशना सेंस्ते इस लिजए है तरह공ाsung बदिसेंडिट इस झाष रहां यह है दिस बद्रेत बड़Elि wrap कि वह प्रू प्रेजर्व के यी कि अगे, सबाट통 कर WORogy कि अगना थे जब भर एकत फंग कि प्रू भर प्रू जिजर्विट है सुग ऑजल भाउत जाग जाड़न था इस भाग, इसके पहलोग तो झाड़ तो तो इसार दो प्रेश नग जाग। इस अधर इस पना है एस लैसिघ उन्ड़न यह नविगा यह नविगा यह भेड़ी, प्रas हो में इनप्रतु यह नविग्डिद्स त Natas, प्रावप्र। घुश्लिध सर्फड़ो इनपडेश आवक्रफ कि इन प्रवस्ट्स ते एल्पिक वे प्रवस्ट आंगू fed lOG कम झेल्स rough इनप्रğ मेंगू हवाद् सूम। in Indian एवधिसे, and section 6, 7, 8, in section are completely, we can say, borrowed the term of . or is just a means that the fact which are not an element fact वीर वी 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 ही, तो जो जाब जायोत अउंक कर दो गिस्सितास तो मै्य मि भुफ्थ, भुफ्रón डिन केओ आर कि देनो जायोות को जात कि परन पहलत कि दो फ्सEP रोचिय आर आरी अभा nouveaux जाइए्ट समी कि अजरत के प jijुए प Sugt गलाफ। वे इच् सक्राफंवीं लूज इन को ऑंप्नेट करें भा जब में जास्थित और देने इस्तानोंने, मुर्त का थे फिर deben देख God जिर जा सीजित हो कमें। यज़िने फिफ्ट निफट निफटS निफट्रेश निफट निफट्रेशने जफट्रेश निफट। ुएंधिन गल्सेट अजभग में छे लेंट बेंगा गपी, और बेंगा ह pigili है य relatively茶म उन्हेंट मेंटेंॉ है बडताभे अध़े चे से अधरेको दो आपाया थी। प्रेस अधासन अधासन अधाताए्य। नौ एक्षिण अधाथन्ग तरन प्रभताए्य। आप़ताए्य। ओर्रा अध़े इस नौ तरन सुमन आप बताया विकास यास सुमन प्लीश बताया नाप बताया कर जो लोगन है, प्यो Iya, सुम् न thumbs up, बाब तरिया यह स माण अभाब बताये इस सवार्य फिछ उसरो तेग्दिच्ण है अगर आप में से कोई राग है, by mistake अगर मैंने आप में से किछ से नहीं पूछा तो जो राग है, वो बता हिया झाल च्रक झाल आप टिंस नहीं आप हुचा है तो, ₩ लुषट है झाल नहीं लोग है तोजिए आप सभी लोगों ने सही डिफिनीशन दिया लेकिन इस डिफिनीशन को हम लोग थोड़ा और अच्छा भी कर सकते ये जो आप डिफिनीशन दे रहे हैं जितने भी बच्छे लोगों का इंटर्विव कॉल होगा सब अल्मोस्ट इसी तरह का डिफिनीशन दे अधिक तर मैक्समुल अब उसी डिफिनीशन में से अगर थोड़ा सा आपका प्रजेंटिशन अच्छा हो गया तो वही थोड़ा सा नंबर आपका पढ़े जाएगा और ये ही बहुत कुरूसियल है देखिए राइटली सेट कि रेजिएस्टे थिंक्स दन इंटो एक कोर्स अफ सेम ट्रंजेक्शन अगर इसे सौटेस्ट पॉसिबल में ये ठीक है सेक्शन सिक्स में दिया गया ठीक है लेटीन वर्ड है ये ठीक है डॉक्टिन अफ इंग्लिस लॉग है वो सारी चीजे ठीक है अब डॉक्टिन अफ इंग्लिस लॉग काते हैं पूछ दिया जाएगा कि भीया रेज येश्टे इंडियाल लोग में किया है और इंग्लीज लोग में दोनों में डिफ्रेंस किया है तो आप बोल ये बेशक लेगिन फिर अगर बोलते हैं तो फिर उस आगी के कोशन्स को भी तेयार रखिया चूगि जैसे ही आप बोलेंगे दोक्रिन आफ इंग्लीज लोग वैसे ही चांस उनका बनेगा कि फिरो डिफ्रेंस पूछ है तो मैं डिफ्रेंस भी आपको बता रहा हूं और रेज जेश्टे भी समझा रहा हूं रेज जेश्टे का सिम्पल सा लॉजिक है तब से छोड़े सब्दों है Facts forming part of same transaction are relevant अब ये तो definition section 6 से निकल के आगया रेज जेश्टे को कभी भी हम लाइफ में नहीं समझ सकता अगर transaction को नहीं समझ transaction किसे काता है what is the meaning of transaction yes Krishna sir, transaction I can say transaction group of sats open do connective routine to data or if the referral to the signals PR to date prime contact let to circle Sadam, Sadam. Pardip आटस्लिएidentally लुपिए आटस्ति लुपिए and it will be connected to each other. समान विकास जट एक सेकंड वो चार्जर जो है ना मेरा स्पीकर और माइक दोनों का रेट लाइट जल गई है चार्जिंग आउन करता है जी बता हिए अब सर्थ किसी गवियर से संवान दो जो सभी प्रक्तू जो एक एक अपना पोस्त करो आएट कर दिको एक किसे सो जोले अप्ति है कि किसे सो जोले अप्ति हो जोट से आगे पिगाए मन्टो नेविगा स्वाल क्या पूछा गया है स्वाल क्या पूछा गया है इने शेपिन दात रॉंग रॉंग या ईकथे डिपनिशन नहीं आ सकता तरमण इस जो कनेट गया जी बताया जैसे मर्डर हुआ, तो मर्डर इजे ट्रांजेक्शन, चीटिंग हुआ कहीं पर, चीटिंग हुआ कहीं पर, चीटिंग इजे ट्रांजेक्शन, रेप हुआ किसी हिगा, तो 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 रेप हुआ किसी हि Act done, transaction में act done होगा ही होगा, बगैर act done के कोई transaction नहीं हो सकता. Transaction is event or course of the event. जो Supreme Court ने define किया है और आपके law books में मिलेगा, सरकार की या जो भी जितने बड़ी-बड़ी आप law books पढ़ लें, सब में आपको यहीं मिलेगा. Transaction is basically course of an event. तो that is known as transaction. तो transaction का मतलब occurrence, incidence, कहीं जगड़ा हो रहा है, तो that is a transaction. तो देज जेश्टे हमें कहता है कि transaction और transaction के साथ जो associated fact है, वो भी दे लिवेंट है. मान लिजिए कि a ने b को थपड मारा. तो a के दुआरा b को थपड मारना, यह थपड मारने की एक transaction होगे. थपड मारने के बाद b का reaction क्या था? बी चीखने लगा, बी इस shouting for help. क्या यह fact होगा? अगर मैं कहूँ कि बी रोने लगा, बी अस्टार्टेट क्राइंग, तो यह जो part of a statement है कि बी अस्टार्टेट क्राइंग, क्या इसे हम लोग fact कह सकते हैं, within meaning of Indian Evidence Act? यह स्टार्टेट. तो जैसे माल लिजे कि किसी का रेप हुआ, तो रेप के बाद, या रेप के दौरान उसने सोर मचा है. तो जैसे हमे शिर्फ इए बतातागी, नट अज्टार्ट ने सोर मचा है. तो फ्विक्टिम ने सोर म्रश है. इसलिए सोर मचाया कि उसके साथ कुछ बुरा हो रहा है, तो रेज जेस्टे का अभी तो टीचिंग तो नहीं हो सकती, अभी जस ये हम लोग अपने रेगुलर कराते हैं अपने कोर्से में, अभी जस आप लोगों के समझने के परपस है, ताकि इंटर्व्यू अच्छे से रेज जेस्टे कोई ऐसा लोग स्टूडेंट नहीं होगा, जो नहीं जानता होगा, हर किसी का और उसी आंसर में अगर हम अच्छे से समझें, और अच्छे से अगर उनको पेस करें, तो वहीं पर थोड़ा हम लोगों को एडवांटेज मिलने के चांसे बन जाता है, तो दे दह लोगों कि अगर मान लीजे कि किसी लड़गी के साथ रेप हो रहा और रेप होने के दौरान उसने नस्चोर में चाया नव डरी उसने किसी भी तरह से रिसिस्ट नहीं किया अगर रेप के ट्रांजेक्शन के साथ इस तरह का दूसरा फैक्ट है कि अगर हम प्रिंसिपल फैक्ट को उसके सराउंडिंग फैट्स हैं जो उसके साथ है सोशेटेड फैट्स हैं उनके साथ हम जोड के देखता हैं तो हमें उस घटना का कम्प्लीट पिक्चर मिलता और एक प्वेशन इंटो डीजी एस वज आस्ट इस तो वाई फैट्स इसको जो एक्स्प्लेनेशन एक्स्ट एक्स्प्लेनेशन हमने आपको दिया यह आप समझे इसको अगर कोई डाउट है तो पूछ लीजिए किलियर कर लीजिया इस एस इस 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 वो स्वेशन जिए इसटे ऑके यह डाउट को लेगे नहीं जाना अगर डाउट है किसी भी तरह क्वापको तो फिर मोग क्लास कोई फैसके अगर आपके पास डाउट हो आप चूप रहे हैं ना पूछ हैं, तो फिर मोग क्लास का कोई परपस नहीं रह जाता, आप अपने डाउट को भरपूर पूछ है, और आपके हट डाउट का जबाब दिया जाएगा, कोशिस किया जाएगा, हट डाउट को एड्रेस करने का, I don't think कि अगर बच्छे लोग के पास डाउट है, तो कि अगर इंस्टिट्यूशन का फिर कोई मतलब नहीं रहता, डाउट, तो लास्टली चीजी समय कम है, हम लोग बहुत सारी चीजे डिटेल्स में नहीं कर सकते हैं, टाइम की लिमिटेशन है, तो यह जो ट्रांजैक्शन और यह समझाया गया, आप लोग कंप्लेटली समझ या कोई सवाल है आपके मन में, अगर कोई सवाल है तो पूछ लीजिया, और अगर समझ गया है, तो फिर आगे बढ़ें। जाएं, चीजें जारण सेढंगा, आप सीदे से आंसर देंगा, इस परवाइड़न इन सक्षिन शीजे आपका आंसर गलत नहीं है, आपका आपका पर्फेक्ली करेक्ट है, आप्सलूटी करेक्ट है, लिगन इसी का अगर एक थोड़ा सा एक्स्प्लेनेशन आजाया, सबसे बहत्रीन आंसर यह हो सकता, थोड़ा से लिटिल एक्स्प्लानेशन, अब अधिकतर बच्छे लोग से अगर पूछा जाये कि facts forming part of same transaction are why they live in, तो करीब अधिकतर बच्छे लोगों के मुँझ से यही निकलेगा कि because it is provided in section 6, उनका answer गलत नहीं है, but is this a complete answer, आप से पूछा जारा why, आप से क्या पूछा जारा, इसका logic पूछा जारा, आप से यह नहीं पूछा जारा है कि यह section 6 में है, अचली इसी question को ट्राहि करता है, इस question का जबाब दीजिया, कि as to why fact forming part of same transaction are to be relevant. Sir, yes, please. Transforming part of same transaction, which is the complete picture of the track related to main transaction, which is principal track, and we will get to know the… मैं यहाँ थोड़ा सा, थोड़ा सा add करूँगा, इंटर्वियू में बोला है, तो main transaction की जगा, transaction in question कर सकता है, क्या main transaction को अगर substitute करते हैं यहाँ पर, कि transaction in question, तो कैसा ठीक रहेगा? Yes sir, part of the principal fact. मतलए इसको देखिए सारे जिन जिन बच्चे लोगों का इंटर्वियू और उनको अनाड़े मत समझे, वह भी आप ही के level क्या है, तभी तो वहाँ तक उस level कोई थोड़ा ज्यादा, कोई थोड़ा कम, यही माज़दा है, अगर यहाँ पर अगर आप ठीक से बोल पाए, और अच्छे तरीके से बोल पाए, तो यही थोड़ा सा नंबर आपको ज्यादा आजाएगा, आप उस boundary line को cross कर गया, तो आपका selection हो गया, आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब doctrine of English law, English law of register and Indian law of register, इन दोनों में क्या आंतरा? Yes, Sarah English law जुहें पहती नरो करता है, और Indian law जुहें बहुती बाएट है, इंदिन law की according, same time भी है, और different time है, different place है, different transaction, लेकिन Different transaction भी है, different place, sorry, different time, different place है, but foreign law की according on the same time, same transaction Foreign law जो और English law के हिसाब से, English law, English law जितना भी countries के law है, register के, सारे के सारे Indian law को follow करता है, इंदिन law को follow करता है, ये ठीक कहना ठीक नहीं होगा, चुकि उनका law और पहले बना, English law के principle से दो कर्दम आगे, English law में register, वही होगा, जो same time, same place, same time, same place को मैं थोड़ा सा समझाना चाहूंगा, मालिज ये किसी लड़गी के साथ गलत काम हुआ, तो उस समय अगर वो चिलाती है, तो देप के transaction का part होगा उसका चिलाना, लेकिन देप होने के बाद, वो पुलिस को fall करती है, रेप होने के बाद वो घर जाती है, और थोड़ी दर के बाद अपनी मम्मी को बताती है, तो मम्मी को बताना, रेप की घटना के बाद, तो रेप कहीं दूसरी जगह हुआ, उसका घर कहीं दूसरी जगह हुआ, तो time gap भी दोनों में हो गया, यह नहीं हुआ time gap? English law में bedding field का case आप लोग पढ़ते होंगा, bedding field, bedding field के case का fact किसी को याद है तो बताई है? क्या था, case का fact? तो उसको बेडिए उसली दिखिया था तब उसने पहटना हमने की बाद आकर बताती हैं कि C-Aunt Wedding भी ने किया मेरे पास तो ये अधी टाइम ने हैं नहीं कहा था और बाद में कहा था तो ये इंडिन नो कि कोड़ी acceptable है बद इंग्ले लो की कोड़ी acceptable है आरवर्ड से फोस्टर में इंगलीज लोग थोड़ा रिलाक्स हुआ थोड़ा से एक्स्टेंड किया गया और हम थोड़ा से इसको आपको जल्दी से समझा देता है यूगि ये सारी चीजे आप लोग के उतने आंसर थोड़े थोड़े डिफेक्टिव आएंगे और डिफेक्टिव आएंगे सबका डिफेक्टिव आंसर सुनना और फिर बताना तो टाइम ज्यादा हो जाएगा हम इसको वन सॉट में एक्स्टेंड कर देता है बेडिंग फिल्ड के केस में जब उस महिला का गला काटा जा रहा था तो उस समय उसने कुछ नहीं बोला ओ घटना जब खतम हो गए जब गला काटके भाग गिया उसके बाद उसने का कि आंस सी लुक वट बेडिंग फिल्ड हैस दन तो में बेडिंग फिल्ड एक्यूज का नाम था विक्टिम का नाम नहीं था तो वट बेडिंग फिल्ड अब इंग्लिस स्पोर्ट ने ये कहा कि घटना जब खतम हो गई तब उसने कहा और इंग्लिस लोग का डिफिनिशन है स्यम ताइम स्यम प्लेश अगर घटना के ही वगद तो सोर मच आती चिल आती और वो सुन के उसकी आंडी आती तन चुक्राइब खतम हो गई और उसके बाद इसने बताया so therefore it is not part of the same transaction, it is part of the different transaction आर वजिज फोस्टर के केस में विटनेशने नहीं देखा था एक्सिडेंट होते हुया उसने शिर्फ क्या देखा था transaction देखा था या speeding transaction देखिए अंदाज पे कुछ नहीं बोलना है उसने witness ने speeding vehicle देखा था या accident होते हुए देखा था a speeding vehicle a speeding vehicle देखा था accident होते हुए उसने नहीं देखा था जो victim था accident का वो आया उसके पास और बताया कि उसका accident हुआ तो accident तो हो गया वो घटना ओबर हो गई उसके बाद witness आके बताता है इसको कि उसका accident हुआ तो bedding field का law वहाँ पे अपलाई करते है तो r versus foster भी admissible नहीं होता हुए तो bedding field law was later on not found to be a good law और उस r versus foster में एक liberal wide view लिया गे और वहाँ से देखते देखते बहु सारे कंटीजने सुचा कि same time same place अगर different time different place भी होता है तो एक transaction से associated जो जादा जीजे हां वो ज्यादा range cover करेंगी ज्यादा truthfulness complete ज्यादा picture मिलेगा तो इसले बाखी कंटीज में different time different place हमारे हंऊ रे जिस देखते हैं not only the facts forming part of same transaction at same time and same place it is also different time and different place is also retail वो देखगी चियागा एसच दे देर की different times and places वेरक्त में चिक किजिया ये मिलग आपको लास्ट लाइन में तो इसको रुस तरीके सेकर लिएगा और बेसिकली section 6 का extension section 7 section 8 माना गया this is all based upon this gesture principle section 7 का अता occasion cause effect अभी हम लोगो ने चर्चा किया कि किसी लडगी का रेप हो रहा और उसने shouted for the help तो ट्रीक ट्रांचेक्शन का पाट हो गया same time same place रेप हुआ जिस कारण से उसने helpfully shout गया तो इस नोट इस इस वी called also the effect of the rape सोची एक सेकंड और सोच के बताईया अभी तो हम लोगो ने सिर्फ इतना ही कि at the time of rape victim shouted for the help तो उसी समय जब rape हो रहा था तो उसी समय उसने help के लिए shout किया तो ठीक है same transaction का पाट हो गया तो question is this कि whether effect of a transaction can be part of the transaction or not just consider this statement for a moment अगर माली जए हमने बंदूख से गोली चलाई और उससे जो आवाज निकले तो बंदूख से गोली चलाना एक transaction हो गया उससे गोली चलाने से जो आवाज निकले उस transaction का एक दूशा fact हो गया उससे connected हा और गोली चलाने का effect आवाज का निकलना हो गया नहीं हो तो therefore section 7 is also based upon the principle of section 6 section 8 में motive, conduct, subsequent conduct, previous conduct ये भी the element कोई accuse उसने किसी का पर्स छीना accuse के द्वारा पर्स छीना क्या इस पर हम लोग transaction का सकते हैं सुच के बताईए ये सब्सक्राइब इस हम लोग ने transaction का definition किया conduct बिल्गुल आएगा conduct में मेरा सवाल ये है आपसे कि पर्स का छीनना अभी जो हम लोग ने transaction का definition किया any event may be treated as a transaction अगर case से connected है तो आपकी case से connected कोई भी event एक transaction हो सकता है तो एक्यूज के द्वारा पर्स छीनना क्या एक पर्स छीनने का transaction कहा जा सकता है या नहीं कहा जा सकता है और पर्स छीनने के बाद एक्यूज का वहां से भागना क्या हो ट्रांजेक्शन का part क्या हम लोग है सकते हैं part of same transaction और उसका भागना उसका conduct भी है या नहीं है क्यूज का तो देखिये इसी लिएक हमारे जूरिस्ट लोग होना ये रिजनिंग दे कि section 6 का ही doctrine section 7 section 8 पे लागू होता है और in fact section 7 and section 8 are extensions of section 6 तो इसको अपने तरी अब जस हमने एक थोड़ा छोड़ा सा input दे दिया आप लोगों ने मेंस दिया ही है मेंस qualify किया है आपकी knowledge अच्छी है जो बाखी कुछ चीजे जो होंगी आप अपने notes और या जो भी आपके पास और आपको एक चीज और मैं बताओं आपके लिए यह इतना सुनहरा मौका है इससे बहतरीन मौका नहीं हो सकता मैं जो आपको यह सारी चीजें बता रहा हूं यह सारी चीजें हर बच्चे के भले के लिए हमने यूटूब पे इसका जिस्ट डाल दिया है रेज जिस्टे पे हमारे वीडियो जहां यूटूब पर IPC के सारे अल्मोस्ट टॉपिक्स देखिया है अब हर टॉपिक को मौक इंटर्व्यू क्लास में अभी के क्लास में आपका मौक भी चला और टीचिंग हो रही है दोनों हो रही है एक लिमिटेड टीचिंग तो मेरे चाने का यह मतलब है कि ओ यूटूब वीडियोज को आप दो बार चार बार पांच बार देखके आप अपना नोर्स बना लिजिएगा अगर समझ मेरे हिसाब से तो समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए चुकि आप लोग अप सिनियर स्टूडेंट है अगर समझने में दिक्कत होती है तो कोई संकूच मत कीजिएगा मेरे से पूछिएगा और हम आपको एक्स्प्लेइन करेंगे क्या पता जो डाउट आपने पाल के रखा हुआ ही डाउट आपसे पूछ दिया गया तो उन वीडियोज को आप देखें अब यहाँ पे तो अब कर पाना इतना सौट टाइम है टीचिंग तो पॉसिबल नहीं है कुछ हद तक लिमिटेड टीचिंग जरूर होगी चुकि जो आपके मिस्टेक्स जो हो रहा है अगर यह एक्स्प्लेनेशन नहीं दिया जाए तो फिर यह करेक्ट होने के चांसे स्क्रम होंगे इसलिए मजबूरी में एक्स्प्लेनेशन देना पड़ा आप लोगों के भले के लिए तीजी टोके आगे बढ़ें थोड़ा सा आप बीच बीच में अगर आपका कोई डाउट होना तो पीछे मत रहेगा आप पूछ लिजियागा अगर मलेजिया कि आपका डाउट है और आप नहीं पूछता है तो यह ठीक बात नहीं यह अगर डाउट है तो जरूर पूछे, I love to address your doubts. यह मत सोचे आगे सर से पूछेंगा तो I always love, I always prefer to address the doubt of a student. अगर a student के doubt को हम address नहीं कर सकते है अगर किसी कारान से तो time ले सकते हैं कि भई आज नहीं कल बता देंगा. लें doubt को इग्नोर करना, that is never good. Section 9, what is TIP? Yes, Manish. TIP is a face identification plate where a group of accused is placed in a row and the witness used to identify among that group and that group has similar face and similar height with regard to, as per the description given by the witness and they have to identify among that group that who is the main accused. Can accused be compelled to participate into TIP setting for his identification? No sir, accused. Accused are not bound to participate in some for TIP. Why? Because nobody can compare to be a, compare to give evidence of its own. It is also said in constitution of India, article 20. Clause? Clause? 20 clause of 1. Galat. 23, 23, 23, 23. You rightly said about TIP. What is police TIP? What is police TIP and what is judicial TIP? q o close, t Wakar या नहीं होगा? किम का भी बोल होता रहा है यह सो आंशर इस वेरी करेक्ट और क्या सेक्शन नाइन में दिया हुआ है? आप इन सेक्ट में? ना नेसेसरी तो इस्प्लेंग तो उच्में फेन देट इजे क्वेशन रिगार्डिंटिटी अफ ए पर्सन और थिंग अगर एक यूज के इडेंटिटी में टी आईपी किन हलातों में कराया जाता है? कब टी आईपी किये आऊ सकता है? जब इन्वेस्टिगेशन चल दाओ जब इन्वेस्टिगेशन चल दाओ आप में से कोई भी बच्छे लोग इसका आंसर दीजिये जब आईपी किया जब टीजिगेशन चल दाओ ये फर्स इंस्ट्ट में कराया जब जब इसका जब इसका जब टीजिगेशन चल दाओ जब इसका जब टीजिगेशन चल दाओ में एक बर फिट्टिगेशन चल दाओ और लॉण जब टीजिगेशन चल विट्टीव में तेजिगेशन चल अदू देखिए मैं एक मिनट बता दूँ आपको ये टी आई पी का कोईचन रहने का बहुत ही हाई चांस हा ये मेरा तुक्का है अब मुझे नहीं पता कि मेरा तुक्का लगेगा कि नहीं लगेगा जस एक टीचर का गेस वर्क होता है कभी गेस काम भी करता है कभी नहीं भी काम करता है तो मेरे हिसाब से ये टी आई पी वाला कोईचन खुब पूछा जाएगा अब टी आई पी के बारे में जान लिजिए सेक्शन नाइन में जब भी विडियो आपको पोस्ट किया जाएगा क्लास के बाद तो विडियो तुंते हुए जो चीजें है काम भी उनको नोट कर लेजिया कॉपी में तो once again I repeat, when there is a need or when there is necessity to establish identity of a thing or person, T.I.P. becomes necessary अब मालीजे कोई महिला मार्गिट जारे ये कोई नामालूम ब्यक्ती उसका चैन खिन के भाग गया तो वो जो महिला विक्टिम है, she best knows that who was the accused, who committed this offense तो अगर पुलिस किसी को पकड़ती है किसी तरह से, तो पुलिस ने जिस ब्यक्ती को पकड़ा, क्या ये वही ब्यक्ती है जिस महिला का चैन शिन के भागा या कोई और जिए पुलिस को तो नहीं पता कि महिला का चैन कौन शिन के भागा तो, and therefore in such cases, और सारा ने सही कहा कि नेम्ड F.I.R. में T.I.P. की जरूरत क्या का था सारा, कि नेम्ड F.I.R. में T.I.P. की जरूरत होती है नहीं होती है जहां पे नेम्ड F.I.R. होता है बहां पे जरूरत नहीं होती है जहां पे नेम्ड F.I.R. में T.I.P. करवाते हैं या इडेंटिटी को कंफर्म करने के लिए करवाते हैं तो बिल्कुल देखिए अगर F.I.R. में T.I.R. में T.I.P. का नाम ही लिखा हुआ है तो T.I.P. करवाने का कोई मक्सद नहीं रह गया मान लिजिए कोई डेट बोडी मिलती है उसका चेहरा छट भी छट कर दिया गया है उसकी पहचान उसके कपड़ों से की गई उसकी पहचान उसके जूते से की गई राजीव गांधी का जब एसासिनेशन हुआ था तो राजीव गांधी की लास्ट छट मिछट हो गई थे जो केश चला था राजीव गांधी की कैसे पहचान होई थे एनी अफ यू जी इंटर्व्यू के लिए डेलिवेंट नहीं है लेकिन जस्ट क्लास चला था तो उसी संट राजीव गांधी ने जो जूते पहचान थे उन जूतों से उनकी पहचान की गई बॉड़ी बिलबुल खतम हो गई थे तो कहीं कोई डेड़ बॉड़ी मिलता है तो अगर ये डेड़ बॉड़ी किसकी है मिर्टक का नाम क्या है इस बातों इन बातों को कौन कंफर्म करेगा जो मिर्टक को जानता हो मिर्टक के घर वाले या कोई भी आदमी जो मिर्टक को परसनली जानता हू तो अब जैसे मालीजे वो महिला बजार जा रही है और कोई आदमी आया उसका चैन छीन के भाग गया तो इन हलातों में एक यूज का टी आईपी जरूरी हो जाता है और पुलिस ने जो चैन बरामत की है क्या ये वही चैन है जो उस महिला ने पहनी थी और वर्दात में इसे छीना गया क्या ये भी इस्टेबलिस करना जरूरी होगा या नहीं होगा बताईए है अप लोग बागी बच्चे लोग भी बताईए तो एक्यूज के पास से जो सोने का चैन पुलिस ने रिकवर किया उसकी विशनाख्त होगी और उस टी आईपी को हम लग कहा कहेंगे सोने की चैन जो चीनी गई क्या उसको केस प्रोपर्टी कह सकते हैं हम लोग तो जो सोने की चैन चीनी गई तो वो सोने की चैन केस प्रोपर्टी कही जा सकती है या नहीं कही जा सकते कर दाएब लोग कि चैन चिनना किसी लडी का चैन चिनना सिविल केस होगा क्रिमिनल केस नहीं कह सकते है क्रिमिनल प्रिणिंग ही कहना जडूरी है अचले उस इन ही confusion को ही दूर करना हम लोगों को mock session में और case किसी को भी rap case सुना है, murder case सुना है आपने यह murder proceedings होता है case case तो case कुछ भी हो सकता, civil case, criminal case, labor case, defamation case हम जो आम बोल चाल की भासा में criminal proceedings भी होती है क्या civil proceedings नहीं होती है contempt proceedings नहीं होती summary proceedings नहीं होती execution proceedings नहीं होती ex-party proceedings नहीं होती तमाम तरह के कही सारे नामों से जाना जाता है anyway हम लोग come back to the original topic अब मेरा सवाल यह है कि जो सोने की चेन च्छिनी गई थी उस महिला से क्या उस सोने की चेन को case property कहा जा सकता है नहीं कहा जा सकता है यह भी आपसे इंटर्वियू में पूछा जा सकता है कि क्या ऐसा क्वचन के चांसे बनता है नहीं बनता है पूछे जा सकता है ऐसे तो case party a party which is subject matter of a crime लिख लिजयागा case party का the party which is subject matter of crime is knowledge case party accused ने cheating किया और बैंक में सारे पैसे रख है खाता सीज किया जाता है पढ़ते हैं अखबारों में cheating के और fraud के cases में तो that is seized, that is freeze उसका technical word है खातों को freeze कर दिया गिए मतलब freeze मतलब सीज जम गया खाता वो operate अब नहीं हो सकता freeze इसलिए, freeze में जैसे हम कोई चीज जम जाती है रखते हैं तो ठंडी पड़ जाती है तो खाता freeze कर देना मतलब वो खाते में अब कोई transaction नहीं होगा पैसे का आदान-प्रदान नहीं हो सकता freeze मतलब जो खाता siege हो गया था वो अब चालू हो जागा तो यह technical term कहीं अगर in case के तो केस पड़ी ओ ता है which is subject matter of crime सोने की चेन जो छिनी की ओ क्राइम है क्या offense मनता है सोने की चेन छिनना का what is the offense of a snatching robbery तो किसी को putting into extortion में victim property अपने हाथों से देता है या extortion में चीनी जाती है किची चमें आगा robbery क्यों होना चाहिए robbery में putting into instant fear अगर कोई party आप forcibly ले रहा है by putting the victim into instant fear instant immediate fear of either death or grieving assert तो ओ जौब जो जो बिल में तो चाहए है कि नाम दिया गया है हम्? नया जो बिल आया है कि अभी नय बिल अभी नय बिल की हम अभी हम लोग नय बिल की बात नहीं करेंगे नया बिल अभी जो भी हम लोग नया बिल के बारे में हम लोग चर्शा करेंगे लेकिन अभी नहीं और अभी उसका चर्शा करना उतना उचित नहीं होगा तो देखिये इसको समझिये थेफ्ट, एक्स्टार्शन दॉप देफ्ट में उस परसेंट के उस विक्टिम के कंसेंट के बगैर डिजॉनेस्टली कोई चीज लेना Unless the intention is dishonest, there can be no theft हम लोग करेंगे IPC का जब माउख चलेगा तो Theft में, विक्टिम को कोई fear अगरा या रायधम काया नहीं जाता Extortion में, fear indirect होता और robbery में, fear direct होता, instant होता So these are the few boundary lines अब उसने स्वने की चैन छीन के भागी तो अभी तक practice में और precedence यही रहा है कि Theft का case दर्ज होता, 379 का charge frame होता बहुत जगा आप देखेंगे कि use of criminal force, 356 and 379 जपट्टा मारा, तो criminal force, crime करने की रादे से तो 356 और 379 का भी चार्ज लग सकता और अगर यह T.E.A. सामने आया और मेरा collar पकड़ के चाकू दिखाया और मेरे स्वने की चैन मेरे गले से तोड़ के ले गया तो ये क्या होगा? चाकू दिखाना, putting the victim into instant fear होगा? ये इस दिखाना, putting the victim into instant fear एक्स्टॉर्शन में उस बंदे को मजबूर किया जाता है और एक्स्टॉर्शन में वो बंदा पर्टी अपने आप हवाले करता है मैं आपको बोलू कि जी आपका एक वीडियो है 10,000 रुपए अभी दीजिया नहीं तो अभी हम सोचल मीडिया पर पोस्ट कर रहा है और आपका पोल खोल देंगा तो आप मजबूर हो के अपनी साख बचाने के लिए मुझे 10,000 रुपए देता है इसमें भी I am putting you into the fear but the fear is not immediate आपके पास time है रॉबरी में आपके पास time नहीं होता गन पॉइंट पे ये दो नहीं तो बोली मार देंगा कोई जरूरी नहीं कि गन पॉइंट पे ही रॉबरी हो डंडा ले गया है कि ये दो नहीं तो सर फोड देंगा आपने डर के मारे दे दिया एनि टाइप अफ हम लोग इसे हम मिक्सप हो गया समझाने के चकर में ये बहतर होगा आई पीसी के आई पीसी का जब होगा तो ये सारी चीजें इन सारी बारिकियों को समझना अगर माल लिजेगे आप पूछा गया कुछ कोई आपको गलत बताते हैं वहां पे तो अगर आप एपीओ का इंटर्वियू दे रहे हैं तो ये सब जो बेसिक और एपीओ को थेफ्ट के ही केसेज करने हैं थूब करने हैं तो इन सारे चीजों पर आपका बिल्गुल चला हैं एक सेज और ये सरे कोईसप्टीशन आप से पूछ हदाएंगे अलमस्ट अधिक्तर से पूछ हदाएंगे Coming back to the case party, any party involved into a crime is considered as case party. Case party को कहीं define किया गया CRPC में? कोई definition है case party का? No, sir. कोई definition है तो case party का यही definition है कि पड़ी involved. तो case party की भी TIP होती है, ये बात अपने आप में बहुत जरूरी है, कि मालिजे कि किसी का mobile चोरी हो गया, पुलिस ने उसे पकड़ा, तो क्या ये वही mobile है, जो छोरी हुआ या नहीं हुआ, इस बात की सिनाखत बहुत जरूरी है, तभी case survive करेगा. Case party is something else, and recovery is something else. तो prosecution का case के लिए ये fatal होगा नहीं होगा. कि मालिजे कि उस महिला का chain चोरी हुआ, जब वो case party के बारे में कहा गया, तो उस महिला ने कहा कि ये chain मेरी नहीं है, मेरी दूसी chain मोटी वाले थे. तो एक्षी को तो इसलिए गिरफतार किया गया ना, कि उसके पास से उस महिला की थिनीवी chain बरामद हुई, तो अगर महिला कहा देती है कि ये मेरी chain नहीं है, तो can we say that that you are found in possession of a stolen party? No, sir. हम लोग भी पढ़ेंगे, a stolen party का क्या definition है? अब मान लिजे कि आपके पास, आपके आपने हाथ में उठी पहन रखी है, और उसका बील नहीं है आपके पास. तो क्या वो a stolen party हो जाएगी, वैसी party जिसका बिलना हो तो a stolen हो जाएगी, या वो आपके ही होगी? मैने ये टी-चर्ट पहना, इसका cash memo नहीं है मेरे पास. तो क्या ये टी-चर्ट a stolen party हो जाएगा? No, sir. तो what exactly is a stolen party? और आप APO का इंटर्व्यू देरें, you must know. हम कर लाएंगे, आज आउट अफ ट्रेक होगे, पता ना किदर से किदर भाग गया. और, yes. जी, जी. नेविका, अगर WhatsApp में करा हो, अगर Wi-Fi वगड़ा जो हो, आपके पास अगर चांसे जो Wi-Fi वगड़ा करा, तो वो जरूर मोबाइल नेटवर्क अभी डिस्टर्ब हो जाता, या कोई अच्छी कंपनी का नेटवर्क, या कुछ वैसा, आपकी आवाज बिलकुन नहीं आई, हम लोग समझ नहीं पाया कि आप कहना क्या चाहता. चलिए जब आपका नेटवर्क हो तो आप पूछ ली जाएगा, तो कमिंग टू दा जब केस पड़ी का जो है, कि जब आइडेंटिटी इस्टेबलीज करना, केस के हलातों के अंसार अगर जरूरी है, तो TIP बिलकुल मेंडेटरी है, अब चलिए एक्यूज के TIP की बात करत हाँ, तो एक्यूज की अगर आइडेंटिटी इस्टेबलीज करनी है, तो TIP की जिवड़त है, पुलिस TIP कराएगी या पहले जूडिशल TIP होगा, एक्यूज को को, पुलिस TIP हो जाएगा, तो फिर जूडिशल TIP किस बात का, तो यह TIP होगा, तो अगर जूडिशल TIP तो पुलिस TIP कराएगा, तो पुलिस का स्टड़ी में दिया हुआ स्टेटमेंट और पुलिस का स्टड़ी में एक्यूज का पहचान करना, दोनों एक ही चीज है, अलग-अलग चीज है, अगर वो चुडिशल TIP करेंज में होती है, तो तब वो आप कुछ और बता रहा है, पुलिस का स्टड़ी में नहीं होता है, ये टी आईपी हमेशा का स्टड़ी में और इन्वेस्टीएशन के दोरान, judicial T.I.P. भी अगर हो रहा है तो that is no more a judicial setting that is part of the investigative proceedings देखिए आपको बता accused को muffled face में क्यों code में paste किया जाता है आप जब कभी कचरी जाएंगे तो देखेंगे नेने जो मुल्ली में उनका चेहरा अब तो कुरोना से हर गोई mask ही पहन दा लेकिन पहले कुरोना से पहले आप देखेंगे कि अधिकतर एकिऊच के मुँपे कपड़े होगरा मफलर होगरा ये सारी चीजे बंदी होती थी क्यों इसलिए कि उनकी सिनाख्त उनकी सिनाख्त होनी है अब है अगर माल लिजिए विक्टिम पहचाने की अधिक्यूच को और अधिक्यूच का चेहरा ही दिखा दिया गया विक्टिम को तो त्याइपी की कोई अहमियत होगी तो इसलिए अधिक्यूच को मेंडेट्री है मफल फेस में प्रोडियूस करना है अब पुलिस मैनुवल अब एक्यूच ने मना कर दिया कि मैं टी आइपी में मैं नहीं पाटिसिपेट करूँगा चुकि मेरा चेहरा मोरा दिखा दिया गया अधाने में अनफिशली जवर्दस्ती तो अब टी आइपी कराने का कोई अचित्य नहीं है अब एक्यूच को टी आइपी के लिए कभी मजबूर नहीं किया जा सकता अब एक्यूच को मजबूर करने का मतलब टी आइपी के लिए उसका ये मतलब है कि हम आर्टिल 20 क्लॉस 3 दॉक्रिन अप सेल्फ इंक्रिमिनेशन उसकी धजियां उड़ाता तो एक्यूच के नौट बी कंपेल्ट अगर एक्यूच का रिफ्यूजल है ठी आइपी का तो एक्यूच का जो एक्सप्लेनेशन है कि as to why he is refusing उस एक्सप्लेनेशन पर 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 विचार करेगी चलिए अज यूदिशल ठी आइपी में कि उसने मना कट दिया कि ठीक है भी हम नहीं कराता है अब क्या होगा अब पुलिस उस विक्टिम का ब्यान लिखेगी कि आज मैंने इस मुल्यम को या तो कोट में देखा या आपके सामने थाने में देखा और ये वही सक्स है जिसने उस दिन मेरे सोने की चैन तोड़ी थी तो ये हो गया पुलिस का जो विक्टिम का सप्लिमेंट्री अस्टेट्मेंट कन्सर्निंग टी आईपी ये सिनाख्ती ब्यान इसको कहता है अगली चीज जो इस समंदित हम लोगों को समझना है कि ये ब्यान पुलिस कभी भी जब उसका जूडिशल टी आईपी का रिफ्यूजल आ जाए तो करवा सकती है एक अगला सवाल है मेरा कोई महिला थाने में आती है और कहती है कि दो बाइक सवार है काले सिसे का हेलमेट में होता है ना काला सिसा काले सिसे का हेलमेट पहन रखे थै मैं बाइक का नमबर नहीं नूट कर पाई और वो मेरे सोने की चैन तोड़के लेगा इस तरह के F.I.R कंजाम क्या होगा क्या इस तरह के F.I.R कोट में दो मिन्ट भी टिक पाएगा बताईया लेकिन वो अन्नोन की आइडेंटिटी इस्टेबलिश होने का कोई चांस है बाई का नमबर नहीं पता काले सिशे का हेलमेट शेहरा नहीं देख पाई F.I.R. तो होई सकता लेकिन इस F.I.R. का कोई फ्यूचर है F.I.R. तो अफैंस, F.I.R. तो होना ही ओना है offense और cognizable offense है F.I.R. is must into cognizable offense लेकिन F.I.R. लेकिन F.I.R. in-line ओपर बाई का पता नहीं एक्यूज का चेहरा नहीं देख पाई काले रंगा शीशा पाना हुआ था तो नहीं तो ऐसे में आंसर आपका यह होना चाहिए कि इस तर चेहन स्नेचिंग एक कोगनीजेवल ओफेंस है एक्यूज आइदर नोन और अनोन इसका फ्यूचर थोड़ा कमजोर हो सकता है चोकि एक्यूज के आटेंटिटी को इस्टेबलीश करने का कोई सोर्स नहीं है इन्वेस्टिगेशन के दौरान आस पास की अगर कोई वीडियो फूटेज मिल जाता है और उससे कोई फर्दर एवडेंस मिलता है जैसे बाई का नंबर डिस्पले हो जाया या एक्यूज भागते वागत सीशा उपर गया उसका चेहरा दिख रहा हो तो फिर ये फिर प्यार प्लेट ये केस्ट्रोस का स्ट्रों हो सकता है यस क्या चेच जी जी बोलिया यसका क्षब मालष्ण bạnष्ण ये के फिरे लोण ये लुवेदीज दी जी चरप्ट brightness कम्सिंट प्लेटिज जी हए इंड़ोड़ोड़ोडश जी एक्येूजएवड़ोड़ोड़ड़ आसक्य वेदेट बैं देट और देट ? circumstantial evidence चुगी circumstances explain the thing circumstantial evidence पे भी YouTube पे complete video बनाये हुआ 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 हुछ है आप देखे आप बहुत सारी चीजी आपकी पूरी हो जाएंगे और यहाँ इस case में वीडियो फुटेज क्या circumstantial evidence consider किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है और direct evidence direct evidence में वो महिला है लेकिन वो महिला का बियान कितना efficient है उसका बियान बहुत ही deficient है efficient तो बहुत दूर की बात है deficient है चुकि नहीं उसे बाई का number पता नहीं उसे एक्यूज के बारे में पता तो उस महिला से क्या मिल सकता है पुलिस आगे पूछ सकती है कि बाई का रंग क्या था मुल्जीम की कद काठी क्या थी पतले थे दुबले थे कपड़े कैसे पहन दख्या थे उस महिला का जो भी बियान आता है अगर वीडियो फूटे से मैच होता है तो फिर एक खुलू बन गया है यह सर्थ अधर बाई नो इस तरह का आंसट नहीं देना है वहाँ पे आज तो आपका पहला ही दूसा सेशन है यह पूरा एक सर्चाइज कराया जाए अरे 11 बजिया है मुझे ध्यानी नेरा आज थोड़ा वह बचे लुगा रहते और जो भी जैसे भी आप लोग वट आई सजेस्ट यू कि देखिए आप केंडिबेट हैं आपकी क्या रिक्वाइर्मेंट है बहतर आप समझते हैं तो और ये हम सबों का सपना है कि ये जो मिशन है इस बार का APO, भीहार APO ये सक्सेस्फुल हो तो अज ए कंडिडेट आपकी क्या हो सकता हैं आप नहीं संकोच खुल कर मुझ से सेर करेंगे और उस हिसाब से हम लोग भी अड़जस्ट करने का कोचिस करेंगे आपको चुपयान ही रहना, मैं बार-बार रपीट करता हूँ हम लोग इतने सारे एक्सराइज कर दे हैं हो सकता है कि इन सारे एक्सराइज से कुछ क्वेशन आए भी हो सकता है कि कुछ भी नाए इन से तो अब हमारी एक है स्टुडेंट से भी UPPCS में नाम नहीं आपको यखीन नहीं होगा कल भी मैं बोला था उसे लोग का not even a single question एक भी question उसे लोग का नहीं सारे का सारा जी के जीए सोगरा हो सारे questions पूछेगा पता नहीं क्यों पूछेगा क्या हुआ किस लिए पूछेगा this is what the feedback she is my student of foundation course for last two years regular student उसका somehow selection नहीं हो पाया जोगी उसके लिए भी painful हमारे लिए भी painful और classes में उस सब से आगे हर सवाल का सही जबाब देना और कभी-कभी बतकिस्मत ही होती है और भी जगा के interview finally नहीं हो पाया तो कभी-कभी किस्मत भी उसका भी खम्याज़ भूगतना पड़ता है जैसे आपका interview board किस तरीके का है interview room के अंदर महौल क्या है बोड किस तेवर में है atmosphere अब माल लिजे कि आप से पहले कोई है student इरिटेट करके चला गया वो कहीं आपका नमबर है अब देखें अब ये तो होनी अन होनी उस पे अब ये अब देखें only 2 वार 100% honestly that we can do and that is only our limitation at the end any question अगर अगर देखिये देखिये अगर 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 आग एक इस स्टुडेंट से इंग्लिस लेंग्वेज में पूछा गया है, तब आप इंग्लिस लेंग्वेज में इंग्लिस मीडियम में जबाब दीजिया, लेन इंग्लिस मीडियम वाले स्टुडेंट से अगर हिंदी मीडियम में सवाल पूछा गया है, तो आप कोशिश किजिए हिंदी मीडियम में ही अब वैसे भी देखिया माली जे कोई आप से हिंदी में बोला और आप दे दना तन अग्रेजी लगे अच्छा लगेगा तलब प्रैक्टिकली थोड़ा सा अब आकोर्ड सी सिच्वेशन हो जाती है हिंदी मीडियम की तो चलिए मजबूरी है उनने मीडियम ही हिंदी रखा तो हिंदी मीडियम वाले स्टुडेंट ये मत सोचने लगिए कि भई हम अंग्रेजी में नहीं बोल सकते आपने मीडियम हिंदी रखा है हिंदी मीडियम आप तो मीडियम का कुछ हो भी नहीं सकता जो है उसी में आपको परफॉर्म करना तो हिंदी मीडियम वाले अगर माली जी एक दो लाइन आप अंग्रेजी बोल सकते हैं आप चंग्रेजी में सवाल है तो एक दो लाइन आप अंग्रेजी में बोल सकते हैं परमाली जै कि हिंदी मीडियम से अंग्रेजी में पूस दिया गया तो आप हिंदी में जबाब दीजी अगर वो टोक्ते हैं तो आप बोले कि सर हमारी जो हिंदी मीडियम से सारा रांग्रेजी मेरी उतनी अच्छी नहीं थी किसी भी चीज का जबाब आपको smartly देना, आपको convincingly देना, घबडाना नहीं है कभी, ये छोड़ी छोड़ी चीज है, these things make huge, huge difference. for last around now 30 years, for last 30 years, I am telling you on the basis of my last 30 years of experience. तो I don't say that this is only correct, depends upon कि अंदर क्या महौल है, किस तरीके से, आपको वहाँ पे एक pragmatic approach, exchange of urgency ओ, आपको develop करना, और आज तो चलिए जो भी हुआ, आप जिनके पास network का इस हुआ है, आप अपना network manage कीजिया, क्योंकि अगर network आप manage नहीं कर पाएंगे, तो फिर recording तो आप सुन लेंगा, लेकिन फिर आप, आपका मौक अच्छे डंग से नहीं हो पाएंगा, यह भी जो अभी class हुआ, अगर recording में भी अगर आपका network खराब है, तो आप क्या बोला है, ओ तो आपको नहीं मिलागा, हम मैं आप देख लिचे network कैसे हो सकता, कोई भी issues हो, कोई भी questions हो, never hesitate asking me, all students are my soul and heart, उसके लिए मैं कभी भी पीछे नहीं हूँ, आप अपने mission को successful बनाईया, अपना भी होसला बढ़ाईया, आपको क्या लगता है, हमें नहीं होता, हम भी इंसान है, हमारे उपर भी यह सारी चीजे से हाव यह होती है, as long we are, अगर super human हो गए, तो इन सारी चीजों से बाहर हो जाएंगे, we are all our human being, तो आप यह मत सुचिया कि आप ही को घबडा हट होती है, मैं भी nervous होता हूं, मैं भी घबडा हता हूं, तो मुझे देखिया, कोशिस कटना इन चीजों पर काभू पाने, so with these things, now thanks for attending class, see you tomorrow, कल हम लोग section 10 से लेके, आज section 10 नहीं हो, पाया time की कमी से, section 10 से लेके 31 तक करेंगा, ठीक रहेगा इतना, इतना कट लेंगे या कुछ और कम कट दिया जा, करना है नहीं हो, तो चलिए 10 से 31 तक, आप लोग पूरी तरी, दिखिये, मौक का फायदा तभी होगा, जब ये सब चीज आप त्यार करके रेडी रहेंगे, सभाविक हैं, यहाँ पे सारी चीजे पढ़ाई नहीं जा सकती है, अभी explain करना भी, जो जो बहुत important topic है, जैसे आपका TIP हो गया, जैसे आपका Registry हो गया, तो उन सारे चीजों का, एक short explanation हो सकता, लेंग सारी चीजों का possible नहीं है, a short explanation, अब देखें इसमें बहुत सारी चीजे छूट गई, मोटीव में क्या आंतर होता है, इंडेंशन में क्या आंतर होता, मोटीव इंडेंशन में डिफरेंस क्या होता, section 8 में पूछा जाएगा, how conduct becomes into a criminal case, questions अनेकों बन सकता, समय इतना कम है कि सभी चीज हम लोग नहीं cover कर सकते, मोटी मोटी चीज़ें, जो pattern है, जो धड़ा है, उनी चीज़ों को cover कर सकते, चलिए अब मुह से निकल गया motive intention, कल का पहला question होगा motive or intention, इसको तियार कट ले दियागा, ठीक है, see you tomorrow, good night.